नमस्कार दोस्तों Justride Enterprises Limited company के Q3 के रिजल्ट आ चुके हैं और दोस्तों ये सारे अमाउंट लैक्स में है। प्रीवियस ईयर का रिजल्ट यहाँ पर मेंशन है, प्रीवियस क्वार्टर यहाँ पर और इस Q3 का रिजल्ट यहाँ पर मेंशन है। तो दोस्तों अगर हम टोटल रेवेन्यू देखें तो प्रीवियस ईयर में यहाँ पर कोई भी डिटेल मेंशन नहीं है। प्रीवियस क्वार्टर की बात करें तो तेईस हज़ार छः सौ पंद्रह लाख यहाँ पे है, तो लगभग दो सौ छत्तीस करोड़ आप इसको कह सकते हो। तो अब की बार जो Q3 में आया है रेवेन्यू वो है सिर्फ 18 करोड़, तो काफ़ी बड़ा यहाँ पर डिप है रेवेन्यू में। पर दोस्तों ये थोड़ा डिटेल से देखने वाली बात है कि ये इतना डिफरेंस है क्यों, क्या कंपनी ने कोई अपनी एसेट बेची है? तो दोस्तों ये सारी चीज़ देखने वाली होती है। और अगर हम नीचे एक्सपेंस देखें तो तेईस हज़ार छः सौ नौ लाख यानी कि दो सौ छत्तीस करोड़, ये यहाँ पर भी एक्सपेंस में काफ़ी बड़ा डिप है, अठारह करोड़ का अभी एक्सपेंस पहुँच चुका है। और प्रीवियस ईयर की बात करें तो दो लाख छत्तीस हज़ार इतना ये एक्सपेंस था प्रीवियस ईयर। और नीचे अगर हम नेट प्रॉफिट देखें तो दोस्तों यहाँ पर आपको प्रॉफिट फॉर द पीरियड देखने को मिलेगा आफ्टर टैक्स। तो पिछले साल तो कंपनी लॉस में ही थी, दो लाख छत्तीस हज़ार के लॉस में, जो कि अब बाईस लाख तिरसठ हज़ार के प्रॉफिट में पहुंच चुके। तो twenty two lakh sixty three thousand का भी कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। और प्रीवियस क्वार्टर की बात करें तो उस हिसाब से तो लगभग फोर टाइम्स यहाँ पे नेट प्रॉफिट पहुँच चुका है। प्रीवियस क्वार्टर में लगभग सवा छः लाख के आसपास प्रॉफिट था कंपनी का। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर उस हिसाब से तो इसमें जंप है प्रॉफिट में काफ़ी बड़ी। और ईपीएस भी 0.08 से यहाँ पर 0.01 तक पहुँच चुका है और प्रीवियस ईयर तो ये लॉस में ही था। तो दोस्तों ये थे कंपनी रिजल्ट। अभी अगर हम एक बार इसका चार्ट पैटर्न भी देखें, फिलहाल कंपनी का शेयर प्राइस 138 पे चल रहा है और फ्राइडे के दिन इसमें तेजी रही लगभग दो परसेंट की, पर सर्किट इसमें लगा हुआ था। और अगर हम बात करें इसमें पाँच दिन की तो पाँच दिन में आठ परसेंट के रिटर्न और एक महीने में फोर्टी एट परसेंट के रिटर्न दिए शेयर ने, और छः महीने में नाइन फोर्टी वन परसेंट के मल्टीबैगर रिटर्न। दोस्तों सिर्फ छः महीने के अंदर एक लाख के इसने दस लाख से भी ज़्यादा बना दिए हैं, तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न है। और एक साल में देखें तो तेरह सौ परसेंट के रिटर्न और पाँच साल में अगर हम देखें तो सत्रह सौ तीस परसेंट के रिटर्न। तो दोस्तों सिर्फ पाँच साल के अंदर एक लाख के अठारह लाख से भी ज़्यादा इसने बना दिए, बहुत बढ़िया मल्टीबैगर रिटर्न दिए। तो दोस्तों आप इस कंपनी पे पहले स्टडी कीजिए, सिर्फ रिटर्न दे के इन्वेस्ट मत कीजिए दोस्तों, आपके पैसे फंस भी सकते हैं क्योंकि इतनी बड़ी इसमें जंप आई है शेयर प्राइस में, कभी भी गिरावट नहीं है। तो ऐसा भी हो सकता है कि आप इसमें पैसे लगाओ और उसी दिन से गिरावट हो, क्योंकि ऐसा अक्सर होता है हमारे साथ रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ। तो दोस्तों आप इसमें पहले अपनी स्टडी कीजिए और तभी इसमें इन्वेस्ट करने की सोचिए। और ऐसी और वीडियोज़ के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।